नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्कर आनंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। देखिएगा, सबसे पहले जब मैं देखता हूं आपकी हथेली को तो आपकी जो सबसे छोटी उंगली है ना, इस पे मेरा एकाएक ध्यान जा रहा है, बाकी चीजों पे उतना नहीं जा रहा है। यहाँ पे ये उंगली देखेंगे तो आपकी रिंग फिंगर है ना जो, या जो है मिडिल फिंगर है ना, उसके दूसरे मध्य पूर्व तक भी नहीं पहुँच पा रही है। और ये बुद्ध है, ये वाणी है, ये व्यापार है, ये आपका जो कहते हैं कि एक वैभवशाली जीवन होता है उसको दिखाता है। यहाँ पे बुद्ध तो बहुत अच्छा है, लेकिन उंगली बड़ी छोटी है। ये ऐसी अवस्था व्यक्ति के अंदर लाती है कि ऐसे में ज्यादातर व्यक्ति शांत सा, उसका व्यक्तित्व तो थोड़ा दबा दबा सा, बहुत निखर के नहीं आ पाना, ठीक है ना, इसको बहुत श्रेष्ठ नहीं माना जाता है। ऐसे लोग समाज में मान सम्मान पाने की चाह तो रखते हैं, आदर पाने की चाह तो रखते हैं, लेकिन किसी वजह से, बुद्ध की वजह से बहुत ज्यादा मान सम्मान आदर देखने को नहीं मिलता है। हालाँकि खराब नहीं है, लेकिन ये आपको चाहिए कि जितना हो सके इसके नाखून को आप बढ़ा लें। और हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालें हैं, उनका खाने में ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें और एक हरा रुमाल अपनी जेब में हमेशा बनाए रखें, ठीक है ना। उससे यूज ना करें, अपने ऑफिस के बैग में या अपने जो है जेब में जरूर रखें हरा रुमाल। सुबह और शाम को बोल बोल कर गायत्री मंत्र का अगर आप जाप करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, 108 बार। अगर परफ्यूम से एलर्जी नहीं है तो स्नान करने के बाद रोज अपने बदन पे परफ्यूम लगाएँ चंदन वाला, ठीक है ना। तो इसके जो नेगेटिव प्रभाव है वो खत्म से हो जाएँगे, ये निश्चित है। हाँ, एक बात जरूर है, आपको जो सफलता मिलेगी वो अपने बलबूते पे अगर आप काम करने की सोचेंगे तो बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। अपने बलबूते पे सब कुछ पाने की आपके अंदर कैपेबिलिटी है अगर आप चाहें तो, ठीक है ना। ये चीज थोड़ा शादी वगैरह के मामले में अड़चने डाल सकती है और करियर और धन की रेखा भी एकाएक इस पे मिल रही है, आगे नहीं बढ़ रही है। तो भगवान शिव के शरणागत अगर आप चले जाते हैं तो आपको बहुत अच्छा लाभ होगा, बड़ा सुंदर लाभ देखने को मिलेगा।
जन्म स्थान से दूर आप उन्नति करेंगे, जन्म स्थान में रहकर बहुत अच्छी उन्नति नहीं कर सकते हैं। जन्म स्थान से ही दूर आपकी उन्नति होगी। हाँ, एक बात तो निश्चित है कि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी आप धार्मिक और आध्यात्मिक प्रवृत्ति के इंसान बन जाएंगे और अपने जीवन काल में ऐसे कर्म करेंगे कि मोक्ष की प्राप्ति आपके जीवन को हो जाएगी, जिसको मुक्ति की प्राप्ति होना कहते हैं। वर्तमान में अगर मैं यहाँ पे देखूं तो देवगुरु बृहस्पति शनि की तरफ दृष्टि गोचर कर रहे हैं। तो देखिएगा, अगर शादी नहीं हुई है तो शादी होने में अड़चने आती हैं। अगर शादी हो गई है तो जो दाम्पत्य जीवन का चरम सुख का भोग है या परिवार का जो सुख है उसके बीच में ये परिस्थितियां खड़ी करता है। और यहां से ये जो एनर्जी इसको रिलीज करना चाहिए था बृहस्पति को, पूरी तरह से रिलीज नहीं कर पा रहा है और कहीं ना कहीं धन की दिक्कतों को ये बढ़ा सकता है। पूजा पाठ तो करते रहेंगे लेकिन इष्ट कृपा उस प्रकार से मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही है। घर के जो बुजुर्ग हैं उनसे आपके संबंध ठीक रहना थोड़ा मुश्किल है, तो घर के बुजुर्गों के साथ संबंध ठीक रखें। बुजुर्गों की वजह से भी आपके जीवन में परेशानी आनी शुरू हो सकती है, तो कोशिश करें कि उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। थोड़ा सा ये तरक्की को रोक लेता है। ऐसे में व्यक्ति बस गुजारा करता रहता है। इनकम तो बढ़ सकती है लेकिन इंसान ऐसे में एक लेवल पार करके दूसरे ऑर्बिट में नहीं जा पाता है। खराब गुरु बहुत ज्यादा खराब अगर ये होने बैठ जाए तो सेहत को भी खराब करता है। डायबिटीज ऐसे में ये देता है, कई बार लीवर की दिक्कतें बढ़ाता है, कई बार ऐसे में मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और इंसान को थोड़ा सा शिथिल कर लेता है, व्यक्ति के जीवन से खुशहाली निकाल लेता है। ऐसे में आपके पास कितना भी अच्छा ज्ञान हो, कितनी भी अच्छी नॉलेज हो, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं देता है। अगर प्लेटफॉर्म मिल भी गया, व्यक्ति उस प्लेटफॉर्म को सही से यूज नहीं कर पाता है। पैतृक संपत्ति का भी बहुत अच्छा लाभ ऐसे में नहीं हो पाता है। तो मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दूंगा, तो सारे जो आपके जो ग्रह हैं वो एक सीध में आ जाएंगे और कहीं ना कहीं धीरे धीरे उसका प्रभाव आपके जीवन पर बहुत अच्छा पड़ेगा। दूसरी बात अगर यहाँ पे देखेंगे हम तो आपका शनि का क्षेत्र भी थोड़ा सा अलग दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बहुत ज्यादा उभरा हुआ है। थोड़ा गंभीर व्यक्तित्व का मालिक तो बनेंगे आगे जाके, ये बात निश्चित है, लेकिन बेवजह की चिंताएँ भी कई बार आपके जीवन में आती हुई दिखाई दे रही हैं, या कई बार ऐसी वजहें आ रही हैं जो थोड़ा सा तनाव में रखे, सुबह उठने में आलस्य दे सकता है। कई बार आपको ऐसा लग सकता है कि भाग्य या आपके हो सकते हैं कर्म या आपके दोस्त या रिश्तेदार आपको धोखा दे रहे हैं, ये महसूस हो सकता है। वो देंगे नहीं, लेकिन ये महसूस हो सकते हैं। आपके कार्यों में थोड़ी सी अड़चने आ सकती है। यहाँ पे सूर्य की स्थिति देखें तो सूर्य उस प्रकार से उभर करके निखर करके एनर्जी नहीं दे रहा है जो वास्तव में देना चाहिए। दिव्य सूर्य क्रिया मैं दे रहा हूं, उसको आप जरूर करें। ऐसे में क्या होता है, व्यक्ति जो मेहनत करता है, जो परिश्रम करता है, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। ठीक है ना। ऐसे में व्यक्ति के अंदर जो योग्यता होती है, जो क्वालिटी होती है, उस तरह से चीजें निखर करके या उभर करके नहीं आ पाती हैं। ऐसे में एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। अगर ऐसे में आप व्यापार करने की तरफ जाते हैं तो व्यापार में वो उत्कृष्टता, वो फैलाव, वो जो है ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए आपने सब कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गए थे। ऐसे में अगर व्यक्ति नौकरी कर रहा हो तो व्यक्ति को वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। अब क्या करना चाहिए देखिएगा, इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया आपको नियमित रूप से करनी है। कम से कम तीन से छह महीने तक आपको ये चीज करनी है, तब जाके धीरे धीरे आपके जीवन में इसका परिवर्तन आएगा और बहुत अच्छा जीवन आप जिएंगे, ये निश्चित है। बुध आपका बहुत अच्छा है, आगे चलकर इसका लाभ मिलेगा। लेकिन अगर चंद्रमा की स्थिति हम देखते हैं, चंद्रमा आपका नेचुरल तरीके से अगर ऐसा है तो भगवान जाने, लेकिन यहाँ पे बहुत अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है। ये हो सकता है कई बार आपके मन पे, आपके दिमाग पे असर जरूर पड़ता होगा इसका। मानसिक रूप से ये कहीं ना कहीं आपको अलग दिशा की तरफ भी ले जाता होगा, भावुकता भी दे सकता है और इमोशनली भी थोड़ा परेशान कर सकता है। मन भी कई बार अच्छा नहीं होता होगा, मन कमजोर रह सकता है, मन भटक सकता है, मन उचाट हो सकता है। काम यहाँ कर रहे हैं, मन कहीं और गया हुआ है, और मन से सीधा जुड़ा हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। यदि मन सही नहीं होगा तो पेट की दिक्कतें भी व्यक्ति को आती हैं। व्यक्ति का जो हार्मोनल सिस्टम होता है उसमें भी बड़ा फर्क पड़ता है। ऐसे में माँ के साथ भी मतभेदता कई बार उभरती है, नींद आने में भी व्यक्ति को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसके लिए मैं शानदार उपाय दे रहा हूं। यहाँ पे अगर हम देखेंगे निम्न मंगल को ये बहुत ज्यादा उभरा हुआ है।
ऐसे में ये व्यक्ति को क्षण भंगुर वाला गुस्सा दे देता है, ठीक है ना। तो इसको ठीक करने के लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसको जरूर करें, आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। अपने करियर में और धन की स्थिति को बहुत बेहतरीन रखने के लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें, आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। एक प्रकार का प्राणायाम है, योगा है और मेडिटेशन है, इसको करेंगे तो बड़ा लाभ आपको जरूर होगा। यहाँ पे आगे चलकर अगर इस लकीर की वजह से देखें, अगर आप ग्रहों को अच्छी स्थिति में ले आते हैं तो जो आपका स्वास्थ्य का मामला है, आरोग्य का है, तंदुरुस्ती का है, इसमें बड़ा लाभ होगा। दूसरी रेखा धन और संपत्ति की रेखा है। अगर ये रेखा एक बेहतरीन स्थिति में आता है तो धन और संपत्ति के मामले में आप बहुत अच्छे लकी रहने वाले हैं। तीसरी रेखा भी धीरे धीरे उभर रही है, केतु की है, इसका प्रभाव जीवन पर जरूर पड़ेगा। आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और ऐश्वर्य भोगने का आगे चलकर जीवन में अच्छा लाभ मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं दिखाई दे रही है। आगे चलकर इन लकीरों की वजह से एक अच्छा नॉलेज आपको प्राप्त होने वाला है और खास करके आपकी जीवन का जो शुरुआत बेहतरीन होती होने जा रही है वो थर्टी फाइव ईयर से, पैंतीसवें वर्ष से आपके जीवन में बहुत बड़ा फेरबदल हो रहा है, बहुत बड़ा बदलाव हो रहा है। और दूसरा बदलाव आपको दिखेगा बयालीसवें वर्ष में और तीसरा बदलाव आपको दिखेगा पैंतालीसवें वर्ष में। ये बेहतरीन बदलाव आपके जीवन के ऐसे रहेंगे जिसके बारे में आपके न तो परिवार वालों ने सोचा होगा, न खुद आपने सोचा होगा। बेहतरीन और शानदार सार्थक जो है परिवर्तन होने जा रहे हैं और जिसका आपके जीवन पर गहरा और लंबा असर पड़ेगा और अच्छा असर पड़ेगा, बेहतरीन असर पड़ेगा। ऐसा लगेगा कि भगवान ने कोई चमत्कार कर लिया हो, ये स्थितियां दिखाई दे रही हैं। तो आप जरूर इन उपायों को करें। आगे चलकर धार्मिक भावनाएं वास्तव में बहुत अच्छी रहेंगी और ईश्वर में विश्वास बना रहेगा। आगे चलकर मेहनती बहुत ज्यादा हो जाएंगे, कर्म में वास्तव में विश्वास रखने वाले व्यक्ति होंगे। यश पाने की, नेम फेम पाने की इच्छा भी रहेगी और रिस्क लेने की ताकत भी बहुत अच्छी रहेगी। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी आपका बना रहेगा, ये दिखाई दे रहा है। शुक्र आपका बहुत अच्छा है। शुक्र जैसे सभी ग्रह हो जाएं तो आपको बड़ा लाभ होगा। यहाँ पे देखेंगे तो ये स्थितियां भी यहाँ पे बहुत अच्छी दिखाई दे रही है। कुल मिला के देखो तो बहुत ज्यादा विश्लेषण करने के लिए बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन मैं जो उपाय दे रहा हूं उसको विधिवत तरीके से करने की कोशिश करें।
अगर आप वास्तव में उन चीज़ों को करें, आपके जीवन पर गहरा और लंबा और बेहतरीन और शानदार प्रभाव पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। हाँ, थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी आपको, क्योंकि देखिएगा मेन जो चीज़ है बृहस्पति, शनि, सूर्य और मन का जो कारक है, दिमाग का जो कारक है शनि, सॉरी चंद्रमा, ये तीन चारों ग्रह कुछ अलग से बैठे हुए हैं, इस पे विशेष ध्यान दें और हथेली में बैठे हुए हैं, ठीक है ना। बाकी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, नो डाउट, और अच्छा भी इनके जीवन में होगा, नो डाउट, ठीक है ना। तो इस वीडियो में बस इतना ही, एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।